प्रम्पुर्ज्य महराजी के चलनों में मेरा मेरी परिवार का और पार्श्वनात ब्रह्मचारी अश्रम गुर्गुल के सभी छातरों का त्रिवार नमस्तु। महराजी मैं टीचर हूँ मेरे साथ 1300 बच्चे रोज रहते हैं और उन्हें थोड़ा भुद पढ़ाने का काम करती हूँ पर बच्चों की मानसिक्ता ऐसी होती है वो माबाप का कम सुनते हैं टीचर का ज्यादा सुनते हैं और बच्चे अनुकर्ण फुरिय होते हैं तो मेरा चार बातें आपसे तो सुनती हूँ पर यहां से चार बातें ले जाना चाहती हूँ जो कि मैं उन बच्चों को दूँ और बच्चे जाने अन जाने वो बच्चे वो बातें फॉलो करें और अपनी भारत की युवा पीड़ी आने वाली पीड़ी कुछ और करें महराजी में उन्हें और ज्यादा मार्गदर्शन की जरुत होती हैं समय समय पर हम करते ही हैं पर महराजी परिस्तिती बहुत बदल गई हैं इसमें हमारा दाइत्व थोड़ा बढ़ चुका हैं तो आप से और अधिक मार्गदर्शन की अपिक्षा रखती हूँ देखें बहुत ही महत्पून सवाल आपने ख़़ा किया है बच्चों के भुष्य के निर्मान में सिक्षकों का महत्पून इस्थान है और अगर सिक्षक संसकार निष्ट होते हैं चरित निष्ट होते हैं तो उनके वेक्षित की अमिट छाप चात्रों पर पड़ती है जो उन उनके जीवन के लिए एक दीप स्तंभ का काम कर सके हैं मैं आपके मध्य हम से देश भर के उन तमाम चात्र चात्राओं के लिए चार बाते कहना चाहा रहा हूँ सबसे पहली बात हर बच्चे अपने जीवन की सीमा का ख्याल रखे उन्हें आप सीमा का बोट कराएं मेरे जीवन की सीमा क्या है यदि मैं इसे भूल जाओंगा तो अपने जीवन में कभी सफल नहीं हो सकूँगा मनश जो कुछ भी करे श्रीकार है पर उसके एक सीमा होनी चाहिए बांडरी क्रोस करने में जीवन का मज़ा खतम होता है तो हर बच्चे को अपने जीवन की एक सीमा फिक्ष करनी चाहिए कि इस से बाहर तो मुझे जाना ही नहीं है हमारी परंपरा में जाती मर्यादा, धर्म, मर्यादा कुल मर्यादा में सारी सीमाएं आ जाती थी जो हमारे सारे सामाजिक मुल्यों को सुरक्षित रखने का आधार बनती थी तो हर बच्चे को सीमा को सुरक्षित रखने का भाव रखना चाहिए कि ये मेरी सीमा है, इस सीमा को मुझे किसी भी हलत में क्रॉस नहीं करना है दूसरा संसकार निष्ठ बनाएए उन्हें संसकारों का पाठ पढ़ाएं और बच्चों से कहें कि जीवन में संसकारों का क्या महत है अगर बच्चे संसकारों के महत्त को समझेंगे और उनकी सुरक्षा करेंगे तो उनके जीवन में कभी किसी प्रकार का भटकाव नहीं आएगा चाहे वो लड़का हो या लड़की संसकारों की आवशक्ता सब को है और संसकार ही हमारे जीवन की असल पूंजी है इसलिए उन्हें संसकारों के प्रति हमें दिर्ध बनाए रखने की बहुत ज़्यादा आवशक्ता है तीसरी बात उन्हें कि वे लगन सील बने अपना जो लक्ष है उसके प्रति समर्पित होते हुए पूरी लगन निष्ठा के साथ काम करें सफलता के लिए सबसे बड़ी आवशक्ता है लक्ष निर्धारित कर उसके प्रति लगन से जुटना यदि वे अपने लगन के साथ जुटे रहेंगे तभी कोई अच्छा परणाम प्राप्त कर सकेंगे और चौथी बात उनके अंदर सैयम होना चाहिए सैयम जीवन का एक बड़ा सुरक्षा कबच है उनने सैयम का पाट पढ़ा है ताकि वो वेशन बुराईयों से अपने आपको दूर रखते वे जीवन को आगे बढ़ा सके